दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दस हजार नौकरियों का ऐलान, चार लाख कर्मचारी पेंशनर्स निराश, धर्मपुर को दिए तोहफे। Himachal Pradesh में मंडी जिले के धर्मपुर में पूर्ण राज्यत्व दिवस को लेकर राज्य स्तरीय समारोह आयोजित किया गया। वहीं मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू ने धर्मपुर में आयोजित राज्य स्तरीय राजत्व समारोह में धर्मपुर को बड़ी सौगातें दी है। उन्होंने धर्मपुर की लंबे समय की मांग पर यहां पर डीएसपी ऑफिस खोलने का ऐलान किया। वहीं संधोल और धर्मपुर में नगर पंचायत बनाने की भी घोषणा की। इसके अलावा मिनी सचिवालय के लिए संधोल और धर्मपुर को डेढ़ डेढ़ करोड़ की राशि दी है। उन्होंने नागरिक अस्पताल में धर्मपुर और टिहरा को भी पचास पचास लाख रुपए देने की घोषणा की है। वहीं सरकाघाट कॉलेज में एमएससी जूलॉजी की घोषणा की गई है। इसके अलावा बाबा कमलाहिया मंदिर सौंदर्यीकरण के लिए तीन करोड़ देने की घोषणा, वहीं धर्मपुर क्षेत्र के लिए करोड़ों की घोषणाएं की है। वहीं सीएम सुक्खू ने भाषण की शुरुआत में बाबा कमलाहिया को याद किया और भाषण के दौरान अपने एक साल के कार्यकाल की उपलब्धियां का जिक्र किया। इस दौरान गारंटी पर भी बात रखी और साथ ही बरसात से हुए नुकसान को लेकर पैंतालीस सौ करोड़ रुपए के घोषित राहत पैकेज के बाद बाद दी जा रही सुविधाओं की जानकारी जनता को दी। इससे पहले सीएम ने मार्च पास्ट की सलामी ली। वहीं मुख्यमंत्री सुक्खू ने समारोह में संबोधित करते हुए कहा कि विभिन्न श्रेणियों के दस हजार पद भरे जाएंगे। वहीं नए शैक्षणिक सत्र से पहली कक्षा में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाई होगी। वहीं बता दें कि धर्मपुर में पहली बार बावन साल में से पूर्ण राजत्व समारोह हो रहा है। अब एक मार्च से शुरू होगी दसवीं और बारहवीं की वार्षिक परीक्षाएं, संशोधित शेड्यूल जारी। Himachal Pradesh स्कूल शिक्षा बोर्ड की वार्षिक परीक्षाएं दो मार्च की बजाय अब एक मार्च से शुरू होंगी। वहीं बोर्ड परीक्षाओं के लिए स्कूल शिक्षा बोर्ड ने बुधवार को संशोधित शेड्यूल जारी किया है। वहीं बोर्ड की ओर से उन्नीस जनवरी तक छात्र, अभिभावकों, अध्यापकों और शिक्षा क्षेत्र से जुड़े प्रत्येक वर्ग से डेट शीट के संदर्भ में आपत्तियां और सुझाव मांगे थे। वहीं बुधवार को दसवीं और बारहवीं कक्षा के सहित तीसरी, पांचवीं, आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं कक्षाओं की नियमित एवं राज्य मुक्त विद्यालय की वार्षिक परीक्षाएं, कंपार्टमेंट, अतिरिक्त विषय और श्रेणी सुधार परीक्षा के लिए डेट शीट जारी की है। वह बता दें कि दसवीं और बारहवीं की परीक्षाएं सुबह के सत्र में होगी। वह शिक्षा बोर्ड ने तीसरी, पांचवीं, आठवीं, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षाओं की नियमित और एसओएस परीक्षाओं की फाइनल डेट शीट जारी कर दी है। वह छब्बीस फरवरी से तीसरी, पाँच पांचवीं की नियमित और दो मार्च से आठवीं कक्षा की नियमित और एसओएस की परीक्षाएं शुरू होगी। वहीं बोर्ड के सचिव डॉक्टर मेजर विशाल शर्मा ने बताया कि 26 फरवरी से ही नौवीं और ग्यारहवीं कक्षा की नियमित परीक्षाएं शुरू होंगी। वहीं तीसरे की 26 फरवरी को अंग्रेजी, 27 फरवरी को पर्यावरण शिक्षा, 28 फरवरी को हिंदी और 29 फरवरी को गणित विषय की परीक्षा होगी। वहीं पांचवीं कक्षा की 26 फरवरी को अंग्रेजी, 27 फरवरी को हिंदी, 28 फरवरी को पर्यावरण शिक्षा और 29 फरवरी को गणित विषय की परीक्षा होगी।
अप्रैल से महंगी हो सकती है घरेलू बिजली दरों में पंद्रह फीसदी तक बढ़ोतरी का प्रस्ताव। Himachal Pradesh में अप्रैल के बाद घरेलू बिजली की दरों में 10 से 15 फीसदी तक बढ़ोतरी हो सकती है। मैं राज्य बिजली बोर्ड की ओर से इसका प्रस्ताव तैयार कर याचिका के माध्यम से विद्युत नियामक आयोग में दायर कर दिया गया है। वह बढ़ोतरी अगले वित्त वर्ष में प्रस्तावित की गई है, मैं जो एक अप्रैल से शुरू होने वाला है। वह विद्युत नियामक आयोग इस पर आने वाले दिनों में सभी पक्षों को सुनने के बाद अपना निर्णय सुनाएगा। हालांकि दरों में बढ़ोतरी का फैसला मार्च के अंतिम दिन किया जाना है, लेकिन इसके लिए अभी से कसरत शुरू हो गई है। वह प्रदेश में बिजली बोर्ड के संचालन और राज्य के उपभोक्ताओं को बिजली की दरों के बढ़ाने से ज़्यादा प्रभाव न पड़े, इन सभी पहलुओं को ध्यान में रखते हुए बिजली बोर्ड की ओर से आगामी वित्तीय वर्ष के लिए नई बिजली दरों की घोषणा की जाएगी। राशन के डिपो में मिलेगा लोकल चावल, खुशबू से होगी पहचान। Himachal के राशन कार्ड उपभोक्ताओं को अब डिपो में लोकल चावल मिलेगा, मैं इसकी खुशबू का पता दूर से ही चल जाएगा। मैं खाद्य नागरिक एवं उपभोक्ता मामले विभाग ने इसकी पहल कर दी है। बता दें कि सिरमौर, सोलन और कांगड़ा जिले के कुछ क्षेत्रों में इस चावल की सप्लाई कर दी है। मैं खाद्य आपूर्ति निगम किसानों से धान की खरीद कर रहा है और पूर्व में भी किसानों से धान खरीदा गया है। विभाग की ओर से धान का मशीनों में छिलका उतारकर गोदामों में सप्लाई भेजी जा रही है। बिना फूड लाइसेंस चल रहे शराब के ठेकों के संचालकों पर दर्ज होंगे आपराधिक मामले। जब बिना फूड लाइसेंस के चल रहे शराब के ठेकों पर खाद्य सुरक्षा विभाग ने दबिश देकर अब लापरवाह संचालकों के खिलाफ फूड एंड सेफ्टी एक्ट के तहत शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। बता दें कि मंडी जिला में भी नियमों के अवहेलना के मामले में सामने आने पर प्रदेश स्वास्थ्य सचिव से लिखित पत्राचार कर ठेके संचालकों पर आपराधिक मामले दर्ज करने की अनुमति मांगी है। वह मंडी जिला में चल रहे शराब के ठेकों पर हाल ही में की गई आवश्यक कार्रवाई में बिना फूड लाइसेंस के चल रहे शराब के ठेकों का खुलासा होने के बाद अब मंडी जिला भर के 200 से अधिक शराब के ठेकों के दस्तावेज खाद्य सुरक्षा विभाग की ओर से जांचे जा रहे हैं। इसके लिए खाद्य सुरक्षा अधिकारी के नेतृत्व में टीमें भी फील्ड पर उतारी गई है। राष्ट्रीय राजमार्ग को जोड़ने वाली सड़कों की मरम्मत के लिए केंद्र देगा एक सौ बावन करोड़। जिन लोक निर्माण मंत्री विक्रमादित्य सिंह ने गुरुवार को नई दिल्ली में केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन जयराम गडकरी से भेंट की। इस दौरान उन्होंने हिमाचल में बीते वर्ष भारी बारिश व भूस्खलन के कारण हुए नुकसान संबंधी मुद्दों पर चर्चा की। विक्रमादित्य सिंह ने बताया कि केंद्रीय मंत्री ने राष्ट्रीय राजमार्ग को जोड़ने वाली सड़कों को मरम्मत व उन्नयन के लिए एक सौ बावन करोड़ रुपये शीघ्र जारी करने का आश्वासन दिया है। वहीं विक्रमादित्य सिंह ने कहा है कि केंद्रीय मंत्री ने कुल्लू व मनाली का दौरा कर राष्ट्रीय राजमार्ग को हुए नुकसान का जायजा लिया था। हिमाचल पुलिस के इन अधिकारियों का राष्ट्रपति पदक के लिए चयन, आईजी सुमेधा द्विवेदी एकमात्र महिला भी इस लिस्ट में शामिल। Himachal Pradesh पुलिस के पांच अधिकारियों और अग्निशमन विभाग के उप अग्निशमन अधिकारी का चयन राष्ट्रपति पुलिस पदक के लिए किया गया है। प्रदेश पुलिस की आईजी सीआईडी व इन दिनों अवकाश पर आईपीएस सुमेधा द्विवेदी प्रदेश से एकमात्र महिला है। वहीं मुकेश कुमार को दूसरी बार राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है। वहीं विशिष्ट सेवा के लिए सहायक उप निरीक्षक मुकेश कुमार का चयन हुआ है।
सरकारी कर्मचारियों को सीएम सुक्खू से बजट में वित्तीय लाभ मिलने की पूरी आस, सरकार को करना होगा बारह हजार करोड़ का इंतजाम। जिन लोकसभा चुनाव से पहले हो रहे सुक्खू सरकार के दूसरे बजट सत्र में सरकार कर्मचारियों के हितों का पूरा ध्यान रखेगी। इस संबंध में मुख्यमंत्री सुक्खू की मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना के साथ लंबी मंत्रणा हुई है। अब देखना यह है कि प्रदेश सरकार कर्मचारियों को लंबित पड़ी डीए की तीन किस्तों में से कितना फीसदी डीए देने की घोषणा करती है। ऊना से अयोध्या जाने वाली आस्था एक्सप्रेस एक हफ्ते तक के लिए हुई स्थगित, रेलवे ने इस कारण लिया फैसला। Himachal Pradesh के राम भक्तों को अयोध्या लेकर जाने वाली आस्था एक्सप्रेस ट्रेन जो कि जिला ऊना से 29 जनवरी को चलने वाली थी, उसको फिलहाल एक सप्ताह के लिए स्थगित कर दिया गया है। मैं आस्था एक्सप्रेस ट्रेन अब फरवरी माह में चलेगी, इसके लिए नई तिथि जारी रेलवे विभाग द्वारा की जाएगी। उन्होंने कहा कि यह पूरी ट्रेन राम भक्तों के साथ फुल हो गई है। मजदूरों का हल्ला बोल, आईजीएमसी में नौकरी से निकाले गए सुरक्षाकर्मी फरवरी में शुरू करेंगे आंदोलन। जी हां, मापका नेता विजेंद्र मेहरा ने कहा कि पुरानी कंपनी रेनबो इंटरप्राइजेज ने अभी तक चार महीने का ईपीएफ तक नहीं डाला है, न तो सुरक्षा कर्मियों का ईएसआई जमा किया है। इन सबका जिम्मेदार कौन है? वे चार सुरक्षा कर्मियों को गैर कानूनी तरीके से निकाला गया। ये वो सुरक्षाकर्मी जो मजदूरों के हित में आवाज़ उठाते थे। वन मंजूरी न मिलने के कारण लटके केस, स्कूल कॉलेज भवन निर्माण करने में आ रही दिक्कत। जे वन मंजूरी न मिलने के कारण लटके प्रोजेक्ट का शिक्षा विभाग ने ब्यौरा तलब किया है। मैं निदेशक उच्चतर शिक्षा विभाग डॉक्टर अमरजीत शर्मा की ओर से सभी जिलों के उप शिक्षा निदेशक और स्कूलों के प्रधानाचार्य व मुख्य अध्यापकों को सर्कुलर जारी किया गया है। वह सर्कुलर के साथ एक फॉर्मेट भी भेजा गया है। इसमें पूछा गया है कि कितने स्कूल व कॉलेज के भवन ऐसे हैं जिनके लिए बजट मंजूर हो चुका है, लेकिन एफसीए की मंजूरी न मिलने के कारण अभी तक कोई काम नहीं हो पाया है। 200 डॉक्टर और 1450 स्टाफ नर्सेज के पद भरेगा स्वास्थ्य विभाग, दवा नियंत्रक की भर्ती जल्द। जे स्वास्थ्य मंत्री कर्नल धनीराम शांडिल ने कहा है कि स्वास्थ्य विभाग में जल्द ही खाली पदों को भरा जाएगा। वह स्वास्थ्य मंत्री कर्नल धनीराम शांडिल ने कहा है कि विभाग में 200 डॉक्टरों के पदों को भरने की तैयारी की है, वह जबकि इसके साथ ही 1450 स्टाफ नर्स और फार्मासिस्ट की भर्ती राज्य सरकार करने जा रही है। उन्होंने कहा कि जल्द ही यह भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाएगी। इसके बाद स्वास्थ्य संस्थानों ने खाली चल रहे पदों पर डॉक्टरों की तैनाती हो जाएगी। मैं कर्नल शांडिल ने कहा कि दवा नियंत्रक का पद भरने की प्रक्रिया को सरकार जल्द ही पूरा करेगी। मैं फिलहाल दूसरे अधिकारी इस जिम्मेदारी को निभा रहे हैं। उन्होंने कहा कि सरकार इस पद के लिए योग्य अधिकारी की तलाश में है और जल्द ही पद भरा भर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि ज़्यादा देर तक जिम्मेदारी वाले पद को खाली रखना संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार इस विषय पर गंभीरता से विचार कर रही है। वह पद भरने को लेकर जरूरी औपचारिकताएं जल्द से जल्द पूरी की जाएगी। मैं स्वास्थ्य मंत्री कर्नल धनीराम शांडिल ने कहा कि डॉक्टरों के एनपीए बहाल करने पर सरकार प्रयासरत है। उन्होंने कहा कि डॉक्टरों को यह जानकारी दे, दे, अच्छा, दे दी गई है कि नॉन प्रैक्टिस अलाउंस यानी कि एनपीए बंद नहीं किया गया है, बल्कि प्रदेश सरकार की आर्थिक स्थिति को देखते हुए इसे कुछ समय के लिए रोका गया है। उन्होंने कहा कि हालात बेहतर होते ही एनपीए बहाल कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार का एनपीए को बंद करने की कोई योजना नहीं है। अनुबंध प्राध्यापकों को सभी सेवा लाभ लागू करे सरकार, संघ ने सीएम को ज्ञापन सौंप मांगी राहत। हिमाचल प्रदेश राजकीय महाविद्यालय प्राध्यापक संघ ने कॉलेज प्राध्यापकों की लंबित पड़ी मांगों को लेकर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू को बड़सर विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर बुधवार को एक ज्ञापन सौंपा। वह संघ के प्रदेश महासचिव डॉक्टर संजय कानगो ने सरकार से मांग की है कि अभी हाल ही में माननीय उच्च न्यायालय Himachal Pradesh ने अनुबंध प्राध्यापकों को प्रथम नियुक्ति से सभी सेवा लाभ दिए जाने को लेकर जो फैसला दिया है उसे लागू किया जाए। वह संघ ने मुख्यमंत्री व शिक्षा मंत्री से मांग करता है कि कॉलेज प्राध्यापकों की लंबित पड़ी समस्याओं का भी जल्द समाधान करें। वहीं महाविद्यालयों में प्रोफेसर का पद सृजित किया जाए। हिमाचल में बार बार सैंपल फेल होने पर दवा कंपनियों के रद्द किए जाएंगे लाइसेंस। हिमाचल प्रदेश सरकार ने दवाओं के सैंपल फेल होने वाली कंपनियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई कर दी है। वहीं बार बार सैंपल फेल होने वाली कंपनियों को लाइसेंस रद्द किया जाएगा। वहीं इन्हें दवाओं का उत्पादन न किए जाने को लेकर नोटिस जारी किए गए हैं। वहीं स्वास्थ्य मंत्री धनराम शांडिल ने कहा है कि बार बार दवाओं के सैंपल फेल होने से हिमाचल की विश्वसनीयता पर सवाल खड़े हो रहे हैं। हिमाचल में बनी चालीस दवाओं के सैंपल मानकों पर खरे खरे नहीं उतरे हैं। ये सैंपल पच्चीस दवा फार्मा के हैं। वहीं सरकार की ओर से सैंपल फेल होने वाले उद्योगों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है। सुंदरनगर में निजी कंपनी के दूध के उत्पाद की सप्लाई रोकने का अलर्ट जारी, दो बच्चों की हुई थी मौत। जी हाँ, मंडी के सिराज क्षेत्र की कोटला खनुला पंचायत के सिला गांव में निजी कंपनी का दूध पीने के बाद संदिग्ध हालत में जुड़वा बच्चों की मौत के बाद सुंदरनगर क्षेत्र में कंपनी के दूध के उत्पाद की सप्लाई तुरंत प्रभाव से रोकने के लिए पुलिस ने अलर्ट जारी कर दिया है। बीए बीएससी बीकॉम पहले साल की अनुपूरक परीक्षाओं का शेड्यूल जारी। जे बीए बीएससी बीकॉम पहले साल की अनुपूरक परीक्षाएं तेरह फरवरी से होंगी। इसके लिए सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी ने डेट शीट जारी कर दी है। मैं डेट शीट के मुताबिक परीक्षाएं फरवरी और मार्च में आयोजित होंगी। वह परीक्षाएं सुबह और शाम के सत्र में होंगी। वह सुबह के सत्र में परीक्षा सुबह साढ़े नौ बजे से साढ़े बारह बजे तक होंगी, वह जबकि शाम के सत्र में परीक्षाएं दो बजे से साढ़े पाँच बजे तक होंगी। वह परीक्षाएं तेरह फरवरी से लेकर अठारह मार्च तक चलेंगी। इस बात की जानकारी सरदार पटेल यूनिवर्सिटी के परीक्षा नियंत्रक इंजीनियर सुनील वर्मा ने दी। उन्होंने कहा कि सभी विषयों की अनुपूरक परीक्षाओं की डेट शीट वेबसाइट पर डाल दी गई है और छात्र छात्राएं इसे देखकर अपनी तैयारी कर सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया में सोलन के भाई बहन की मौत, फिलिप आइलैंड पर घटी ये घटना। जे सोलन सर के भाई बहन की ऑस्ट्रेलिया में डूबने के कारण मौत हो गई है। इस घटना में कुल चार भारतीयों की मौत हुई है। मैं जानकारी के अनुसार बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया के फिलिप आइलैंड में यह घटना घटी है। मैं दोनों भाई बहन सोलन के वार्ड नंबर छः के तहत वान मोहल्ला में रहते थे। उनके पिता गुरमीत सिंह यहाँ पर सरकारी ठेकेदार हैं। मैं जानकारी के अनुसार बता दें कि उनका बेटा जगजीत सिंह और बेटी सुहाना अपनी मौसी निवासी पंजाब फगवाड़ा के साथ ऑस्ट्रेलिया में छुट्टियों होने पर घूमने के लिए विक्टोरिया के फिलिप आइलैंड में गए थे और यहाँ पर समुद्र की लहरों की चपेट में आने से वे डूब गए और उनकी मौत हो गई।
एकल महिलाओं को अब इस शर्त पर मकान बनाने के लिए मिलेगी डेढ़ लाख रुपये। जी प्रदेश सरकार राज्य की सात हजार महिलाओं को मकान बनाने के लिए डेढ़ लाख रुपये की राशि देगी, लेकिन उसी महिला को मकान बनाने के लिए राशि दी जाएगी जिसके पास अपनी जमीन होगी। इसके अलावा जिसका मकान जर्जर अवस्था में होगा। वह सरकार ने मुख्यमंत्री विधवा एवं एकल नारी आवास योजना में यह शर्त लगाई है। हालांकि इन दिनों सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग राज्य की एकल महिलाओं का सर्वे कर रहा है। इसमें देखा जा रहा है कि एकल महिलाओं के पास अपना मकान है या वह किराए के मकान में रह रही है। इसके अलावा महिला के पास अपनी जमीन है या नहीं। मैं सर्वे के दौरान यह भी देखा जाएगा। विभाग ने तहसील वेलफेयर अधिकारियों को सर्वे का जिम्मा सौंपा है। इस वित्त वर्ष में महिलाओं को घर बनाने के लिए डेढ़ लाख की राशि दी जाएगी। मैं गौरतलब है कि हाल ही में हुई मंत्रिमंडल की बैठक में सरकार ने इस योजना को मंजूरी दी थी। मैं अब सर्वे पूरा होने के बाद विभाग की ओर से इस संबंध में अधिसूचना भी जारी कर दी जाएगी। खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जुब्बल के बॉक्सर पुष्कर मस्ताना ने जीता कांस्य पदक। जी तमिलनाडु राज्य के चेन्नई में बीते दिन संपन्न हुई खेलो इंडिया यूथ गेम्स में जुब्बल क्षेत्र के पुष्कर मस्ताना ने 75 से 80 किलो भार वर्ग में कांस्य पदक जीतकर प्रदेश के साथ साथ क्षेत्र का नाम ऊंचा किया है। मैं इस युवा खिलाड़ी ने कम उम्र में ही बॉक्सिंग को अपने करियर के रूप में चुना है। वह वर्ष 2018 में जहां उड़ीसा में आयोजित के अच्छा के बी एस खेलों में रजत पदक जीता, वहीं बीते वर्ष मध्य प्रदेश राज्य के तहत भोपाल में स्कूलों की राष्ट्रीय खेलों में यह उत्कृष्ट खिलाड़ी एक बार और रजत पदक अपने नाम कर चुका है। चौवन साल का हुआ Himachal Pradesh, बर्फबारी के बीच इंदिरा गांधी ने की थी पूर्ण राज्यत्व की घोषणा। जे पहाड़ी राज्य Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा मिले चौवन साल हो गए हैं। Himachal Pradesh का पाँच दशक से ज़्यादा का यह सफर उतार चढ़ाव भरा रहा। वह 25 जनवरी 1971 को वह ऐतिहासिक दिन था जब देश की तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य बनाने की घोषणा की थी। उस वक्त रिज मैदान पर तापमान माइनस डिग्री था और आसमान से बर्फ गिर रही थी। वह इंदिरा गांधी भी कई मुश्किलों के बाद अनाडेल से रिज मैदान तक पहुंच पाई थी। वह Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा देने के खिलाफ कई संस्थाएं थीं। इसके बावजूद लंबे संघर्ष के बीच Himachal Pradesh को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया। वह 15 अप्रैल 1948 को 30 छोटी बड़ी पहाड़ी रियासतों को मिलाकर हिमाचल के कमिश्नर प्रो अच्छा प्रोविंस के रूप में अस्तित्व में आया था। वह महा वहीं महासू, मंडी, चंबा और सिरमौर को अलग अलग जिलों का दर्जा दिया गया था। उस समय Himachal Pradesh का क्षेत्रफल दस हज़ार चार सौ इक्यावन वर्ग मील और जनसंख्या सिर्फ नौ लाख तिरासी हज़ार तीन सौ सड़सठ थी। मैं साल 1950 में Himachal Pradesh को सीट अच्छा सी स्टेट का दर्जा देकर यहाँ विधानसभा के गठन का प्रावधान किया गया। शिमला में पहला यूनिटी मॉल बनाने का प्लान तैयार, 130 करोड़ रुपये होंगे खर्च। जी नगर निगम शिमला शहर की सब्जी मंडी में राजधानी का पहला यूनिटी मॉल बनाने जा रहा है। इसके बनने से शहरवासियों को एक ही छत के नीचे कई सुविधाएं मिलेगी। वहीं नगर निगम ने सब्जी मंडी में इस मॉल को बनाने का प्रस्ताव तैयार कर लिया है। इस पर करीब 130 करोड़ रुपए खर्च होंगे। इसके लिए नगर निगम प्रदेश सरकार के बजट की मांग करने वाला है। मैं अगर प्रदेश सरकार से इसकी मंजूरी मिलती है तो लोगों को इससे काफ़ी फायदा मिलेगा।
बता दें कि नगर निगम के अनुसार सब्जी मंडी में इस यूनिटी मॉल को बनाने की योजना तैयार की है। इसकी डीपीआर तैयार करने के लिए कंसल्टेंट नियुक्त किया जा रहा है। इसके लिए टेंडर प्रक्रिया चल रही है। वह पहले नगर निगम ने योजना बनाई थी कि डीपीआर के साथ ही इस प्रस्ताव को सरकार को सौंपा जाएगा, लेकिन डीपीआर तैयार न होने के कारण इसका प्रस्ताव ही सरकार को सौंपा जा रहा है। वह नगर निगम का दावा है कि जल्द ही इसकी डीपीआर तैयार हो जाएगी। विधायक प्राथमिकता बैठक का बहिष्कार करेगी बीजेपी, जयराम ने सीएम पर लगाए पक्षपात का आरोप। तो Himachal Pradesh में बीजेपी के विधायक सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की अध्यक्षता में 29 जनवरी को होने वाली वार्षिक विधायक प्राथमिकता बैठक का बहिष्कार करेंगे। वह नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने गुरुवार को इसका ऐलान करते हुए कांग्रेस सरकार पर बीजेपी विधायकों को बीएएसपी के फंड से पैसा न मिलने का आरोप लगाया। उन्होंने यह भी आरोप लगाया कि एसबीडी का पैसा भी केवल कांग्रेस विधायकों को ही बांटा जा रहा है। हिमाचल में शुरू हुआ पीडीएमएस 2.0, नए वोटरों के लिए एक मार्च तक चलेगा अभियान। हिमाचल सरकार के शिक्षा विभाग और निर्वाचन आयोग मिलकर प्रदेश के नए वोटरों को मतदान के प्रति जागरूक करने के लिए पोल डे मॉनिटरिंग सिस्टम के तहत अभियान चलाएंगे। वह शिक्षा विभाग और चुनाव आयोग के बीच गुरुवार को इस संबंध में एक समझौता ज्ञापन पर दस्तखत किए गए हैं। इसके अलावा आगामी एक मार्च तक पोस्टर, सांग और वीडियो मेकिंग प्रतियोगिता भी आयोजित की जाएगी। वह समझौता ज्ञापन पर राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल की मौजूदगी में दस्तखत किए गए। वह राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर शिमला में आयोजित कार्यक्रम में राज्यपाल शामिल रहे। सिरमौर की बेटी होगी गणतंत्र दिवस परेड में गार्ड ऑफ ऑनर का हिस्सा। ये सिरमौर जिले के डॉक्टर यशवंत सिंह परमार राजकीय महाविद्यालय नाहन की NCC cadet under officer Santosh Delhi के कर्तव्य पथ पर होने वाली 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस की परेड में गार्ड ऑफ ऑनर का हिस्सा बनेंगे। बता दें कि बीए तृतीय वर्ष की छात्रा संतोष मूल रूप से संगड़ा तहसील के बलार गांव के शेर सिंह की पुत्री हैं। मैं एनसीसी के प्रभारी लेफ्टिनेंट डॉक्टर पंकज ने बताया कि एनसीसी इंटर कंपनी से केवल दो कैंडिडेट संतोष और चेतना का चयन हुआ था, वह जिसमें अंतिम चरण में दिल्ली में संतोष ही पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ एवं Himachal Pradesh एनसीसी निदेशालय का प्रतिनिधित्व करेगी। आठ लाख की मोबाइल चोरी कर फुर होने वाला था चोर, सोलन पुलिस ने धरा। जिस सोलन शहर के लक्कड़ बाजार में एक दुकान से आठ लाख की चोरी कर भागने की फिराक में बैठे एक चोर को कुछ ही घंटे के भीतर सोलन पुलिस ने धर दबोचा। वह पुलिस के इस तत्परता से कारोबारियों ने खुशी जताई है। बता दें कि चोर ने बुधवार सुबह एक इलेक्ट्रॉनिक शॉप में चोरी की थी। वह आठ लाख रुपए के मोबाइल फोन लेकर चंपत हो गया था। वह दुकान शुभम की थी। वह शुभम ने पुलिस को चोरी की शिकायत की थी। वह पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर चोर की शिनाख्त की और उसके फरार होने से पहले ही उसे धर दबोचा। टैक्सी ऑपरेटरों का एडवांस टैक्स चौबीस सौ बढ़ा, भड़का यूनियन, कहा यह है धोखा। Himachal Pradesh के टैक्सी ऑपरेटरों का इस साल का एडवांस रोड टैक्स चौबीस सौ रुपये बढ़कर आया है। इससे पहले अप्रैल 2023 से 31 मार्च तक का टैक्स पैंतालीस सौ जमा हुआ था, लेकिन अप्रैल 2024 से लगने वाला एडवांस टैक्स उनहत्तर सौ का दिख रहा है। इसे प्रदेश के टैक्सी ऑपरेटरों यूनियन भड़क गए हैं। उन्होंने इसे सरकार की वादा खिलाफी बताया है।
धर्मपुर को डीएसपी ऑफिस संधोल बनेगी नगर पंचायत। जय Himachal Pradesh कल अपना चौवनवां पूर्ण राज्यत्व दिवस मनाया। वह मंडी जिले के धर्मपुर में आयोजित राज्य स्तरीय कार्यक्रम की सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने अध्यक्षता की। यहां पर उपस्थित जनता को संबोधित करते हुए सीएम सुक्खू ने सरकार के विकास कार्य गिनवाई। इसके अलावा उन्होंने अब धर्मपुर की लंबे समय की मांग पर यहां पर डीएसपी ऑफिस दिया है। वहीं संधोल व धर्मपुर को नगर पंचायत बनाने की भी घोषणा की है। इसके अलावा मिनी सचिवालय के लिए संधोल और धर्मपुर को डेढ़ डेढ़ करोड़ की राशि दी है। उन्होंने नागरिक अस्पतालों धर्मपुर और टिहरा को भी पचास पचास लाख रुपए की घोषणा की है। वह बता दें कि सरकाघाट कॉलेज में एमएससी जूलॉजी की घोषणा की गई है। इसके अलावा बाबा कमलाहिया मंदिर सौंदर्यीकरण के लिए तीन करोड़ देने की घोषणा की। मैं धर्मपुर क्षेत्र के लिए करोड़ों की घोषणाएं की है। इससे पहले सीएम सुक्खू ने परेड का निरीक्षण किया और मार्च पास्ट की सलामी ली। Himachal Pradesh के मौसम पर बड़ा अपडेट, अब चार दिन लगातार होगी बारिश और बर्फबारी, आईएमडी ने बताया। जय Himachal Pradesh का मौसम बदलने वाला है। भारतीय मौसम विभाग ने अपडेट देते हुए बताया कि Himachal Pradesh में अगले चार दिनों तक लगातार बारिश और बर्फबारी की संभावना है। वह कई दिनों से भीषण ठंड की चपेट में चल रहे हैं। वह Himachal Pradesh का तापमान और नीचे जा सकता है। बता दें कि प्रदेश के कई जिलों का तापमान शून्य से नीचे चला गया था। मौसम विभाग द्वारा अब बारिश को लेकर भी अपडेट जारी कर दिया गया है। वह बारिश के बाद ठंड का प्रकोप बढ़ जाएगा। वह आइए जानते हैं मौसम विभाग ने Himachal Pradesh के मौसम को लेकर और क्या-क्या बताया है। मौसम विभाग के अनुसार 25 जनवरी से लेकर 28 जनवरी तक लगातार बारिश और बर्फबारी की संभावना है। इस दौरान मैदानी इलाकों में मौसम सामान्य बना रहेगा, लेकिन ऊंची वाले अच्छा ऊंचाई वाले जिलों में बारिश और बर्फबारी होगी। वह बारिश और बर्फबारी के बाद इन इलाकों में तेजी से ठंड बढ़ेगी। इस दौरान Himachal Pradesh के मौसम को लेकर भारतीय मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी किया है। डीए और एरियर का इंतजार कर रहे कर्मचारी व पेंशनरों को मिली निराशा, सीएम ने की नहीं की कोई घोषणा। जी डीए व एरियर का इंतजार कर रहे Himachal Pradesh के कर्मचारी व पेंशनरों को निराशा मिली है। मैं बता दें कि हिमाचल के पूर्ण राज्यत्व दिवस पर अपने संबोधन में सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र को कई बड़ी सौगातें तो दी, लेकिन डीए का इंतजार कर रहे कर्मचारियों को निराशा कर दिया। वे प्रदेश के कर्मचारियों को आस थी कि सीएम मंडी जिले के धर्मपुर से बकाया डीए और एरियर की किस्त का ऐलान करेंगे, लेकिन बता दें कि इस बारे में सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू ने पहले भी कहा था कि कर्मचारियों के बकाया डीए को लेकर वह कुछ न कुछ प्रयास करेंगे। वहीं पेंशनर्स को उम्मीद थी कि सीएम उनका लंबित महंगाई भत्ता भी जारी करेंगे, लेकिन इन दोनों वर्गों को पूर्ण राज्यत्व दिवस पर निराशा निराशा होना पड़ा है। वहीं सीएम अपने संबोधन में प्रदेश के लिए कोई बड़ी घोषणा भी नहीं कर पाए हैं। कहानी देश के पहले वोटर की जिसने अंतिम सांस लेने से चंद घंटे पहले डाला आखिरी वोट। जब क्या आप जानते हैं कि देश के पहले मतदाता कौन है? देश में सबसे पहले कब चुनाव हुए थे? क्योंकि हिमाचल में चुनाव से पाँच महीने पहले वोट डाले गए। इन सवालों का जवाब एक दिलचस्प कहानी है, मैं जिसमें एक आम स्कूल मास्टर लोकतंत्र का सबसे बड़ा ब्रांड एम्बेसडर बन गया। मैं जिंदगी में हालात कुछ भी रहे हो, उसने हर बार वोट डाला और जब मौत ने दस्तक दी तो उसने आखिरी सांस से पहले अंतिम वोट भी डाला।
पर लोकतंत्र के उस नायक का जिक्र तो बनता है जिसने वोट की अहमियत को ज्योति को जिंदगी जिंदगी भर जलाए रखा। ये कहानी है देश के पहले वोटर मास्टर श्याम शरण नेगी की। बता दें कि आज़ादी के बाद पहले चुनाव का पहला वोट आज़ादी के करीब पाँच साल बाद फरवरी उन्नीस सौ बावन में पहले आम चुनाव हुए थे, लेकिन हिमाचल के कबायली इलाकों में बर्फबारी देखते हुए वहां चुनाव करीब पाँच महीने पहले अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन में करवाई गई थी। तब हिमाचल के किन्नौर जिले के मास्टर श्याम शरण नेगी ने भी वोट डाला था। मैं एक जुलाई 1917 को पैदा हुए श्याम शरण नेगी तब चौंतीस बरस के थे। मैं दरअसल वोटिंग को लेकर उनकी ड्यूटी किसी अन्य इलाकों में लगी थी और उनका वोट कल्पा में था। बता दें कि उन्नीस सौ इक्यावन के अक्टूबर की वह सुबह जल्दबाजी में दिया गया वो वोट श्याम शरण नेगी की पहचान बनने वाला था, लेकिन इस पहचान को सामने आने में करीब छप्पन बरस लग गए। इसका श्रेय हिमाचल की पूर्व निर्वाचन अधिकारी मनीषा नंदा को जाता है, जिन्होंने 2007 में पहले आम चुनावों में वोट डालने वाले मतदाताओं की पहचान करते वक्त सभी तथ्यों को खंगाला, मैं जिसकी बदौलत दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र को उसके पहले मतदाता से मिलवाया। मैं कई महीने फाइल वर्क और शिमला से दिल्ली तक की मथापच्ची के बाद पता चला कि आज़ाद भारत के पहले वोटर का नाम सबके सामने आया। फिर साल 2010 में देश के मुख्य चुनाव आयुक्त नवीन चावला ने किन्नौर पहुंचे और श्याम शरण नेगी को सम्मानित किया। दोस्तों, खबरों का सिलसिला अभी खत्म होता है। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ताज़ा समाचार का अपडेट पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, या फिर सर्च करें Khabar HP. धन्यवाद।